जी, हम सब जानते हैं कि आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थव्यवस्था का क्या हाल था। आज से दस साल पहले हमारी संघर्षशील जो एक चरमराती और एक लड़खड़ाती अर्थव्यवस्था जो कहीं ग्यारहवें बारहवें नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था, पिछले दस सालों में वो अर्थव्यवस्था ग्यारहवें से पाँचवें नंबर पे आई है और बहुत तीव्रता से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है। ये जो दो हज़ार चौबीस का बजट है ये सब वर्गों को जो है वो शक्ति प्रदान करने वाला बजट है। इस बजट से जो है वो हमारी अर्थव्यवस्था को भी तीव्रता मिलेगी महोदय जी। और जो हमारा दो हज़ार सैंतालीस का जो संकल्प है कि विकसित भारत का जो संकल्प है, हम प्रथम इकोनॉमी बनेंगे, वो भी इस बजट से हम पूरी उम्मीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएंगे। महोदय जी, पिछले साल हमारे हिमाचल प्रदेश में एक बहुत बड़ा प्राकृतिक संकट आया, एक बहुत बड़ी बाढ़ आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु ज़मीन की हमारे लोगों को जो है वो हानि हो गई। लेकिन दुख की बात यह है कि अभी भी हमारा हिमाचल प्रदेश जो है उस त्रासदी के प्रभाव से जो है उसके प्रभाव से उसकी हानि से बाहर नहीं आ पा रहा है। और उसका जो मूल कारण है वो है वहाँ की जो कांग्रेस की सरकार है, उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भ्रष्टाचार नीतियां हैं, आज भी हमारे लोग जो हैं उस बाढ़ के प्रभाव से जो पीड़ित हैं। मैं आदरणीय और माननीय हमारी जो वित्त मंत्री हैं श्रीमती सीतारमन जी का मैं आभार व्यक्त करती हूं कि उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोषणा की है। हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका आभार प्रकट करते हैं। महोदय जी, मुझे ये जान के और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भारतीय जनता पार्टी ने हिमाचल प्रदेश में किया है वो उस उतना काम हमारे आज़ादी के बाद साठ सालों में भी हिमाचल प्रदेश में नहीं हुआ था। आप सब आप सब हिमाचल जाते रहे होंगे और आप सब
Barsa, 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 it is her maiden speech.
आप सब Himachal
Honorable Barsa, it is her maiden speech. Kindly.
आप सब हिमाचल जान जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर जो है आज से आज़ादी के साठ साल तक सिर्फ कुछ रोड्स बने थे और वो भी हमारे माननीय जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी जी रह, रहे हैं, उन्होंने अपने कार्यकाल में जो है वो ग्रामीण प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत वो रोड बनाए थे। लेकिन पिछले दस वर्षों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने हमारे क्षेत्र को जो है AIIMS, triple I T, I I M जैसे वैश्विक स्तर के जो है वो संस्थान दिए हैं। और वंदे भारत जैसी ट्रेन को हमारे हिमाचल में पहुंचाया है। हमारे हिमाचल जैसे छोटे से राज्य को साढ़े तीन हज़ार करोड़ की लागत का मनाली कीर्तपुर जो है वो हाईवे दिया हुआ है, जिसमें माननीय महोदय जी पाँच से ज़्यादा टनल हैं और सैंतीस से ज़्यादा उसमें ब्रिजेस हैं। ऐसे वैश्विक स्तर की जो है हमें इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे मिली है और साथ ही पूरे देश के लिए जो एक बहुत ही अद्भुत इंफ्रास्ट्रक्चर मार्बल है, जैसे कि हमारी अटल टनल नौ किलोमीटर की जो वो अटल अटल टनल है, विश्व की सबसे लंबी टनल है और वो एक सिंगल ट्यूब हाईवे जो है वो पूरे विश्व के लिए जो है एक बहुत बड़ा उदाहरण है। और उसके साथ ही ग्यारह हज़ार करोड़ के हाइडल प्रोजेक्ट्स हमारे हिमाचल प्रदेश को दिए हैं। अगर मैं ये सूची यहाँ पे रखूँ तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है इसमें लग जाए, लेकिन लाखों लाभार्थी जो है वो चाहे मुफ्त राशन हो, चाहे पी एम की जो है वो मकान हो या आयुष्मान हो, हमारा हिमाचल प्रदेश एक ऐसे राज्य है जो जो पूरी तरह से शौच फ्री है और वहाँ घर घर में जो है वो गैस चूल्हे का कनेक्शन लगा है। एक भी माता, एक भी बहन गैस चूल्हे के कनेक्शन के बिना नहीं है। और मेरा ये जो सौभाग्य है अठारहवीं Lok Sabha में महोदय जी, मेरा ये सौभाग्य है कि जब मैं यहाँ पे आई थी तब महिला आरक्षण बिल जो राजनीति में महिलाओं को जो है तैंतीस परसेंट आरक्षण देता है वो मिल बिल भी पारित हुआ था। तो मेरे लिए बड़ी ही ये सौभाग्यशाली जो है आठवीं अठारहवीं जो Lok Sabha है। और
हम बात कर रहे हैं, मैडम भी बोल रही थे कि जी दस साल पहले ऐसे थे, दस साल पहले ऐसा था। सर सिर्फ आंकड़ों से भारत आगे नहीं जाएगा। अगर पूरी दुनिया में भारत की पोजीशन देखनी है तो हैप्पीनेस इंडेक्स में हम दो हज़ार सोलह में एक सौ अठारहवें नंबर पर थे और अब एक सौ छब्बीसवें नंबर पर चले गए। ग्लोबल हंगर में हम एक सौ ग्यारहवें नंबर पर हैं एक सौ पच्चीस देशों में। और जिन हमारे जो पड़ोसी देश हैं जिनको हम मुल्क भी नहीं समझते हो, वो भी हमारे देश से आगे निकल रहे हैं। और सबसे हैरानी की बात सभापति जी आपको होगी, एक रिपोर्ट के एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स एक सौ अस्सी देशों का सर्वे किया गया और बड़े दुख की बात है कि हम एक सौ अस्सी में नंबर पर हैं, एक देश भी हमसे पीछे नहीं। और हम कह रहे हैं कि जी हम विश्व गुरु बनेंगे। सर सिर्फ बातों से विश्व गुरु नहीं बनेंगे। पूरे देश के हालात ये हैं कि एक सौ चालीस करोड़ की पॉपुलेशन में सिर्फ सवा चार करोड़ लोग हैं जिनकी सैलरी, जिनकी कमाई महीने की पच्चीस हजार से ज़्यादा है। आप सोचिए जिनकी पच्चीस हजार से महीने की सेल सैलरी कम है, क्या वो किस तरह का कोई सम्मानजनक जीवन वो व्यतीत कर रहे होंगे? यहाँ पर माननीय वित्त मंत्री जी ने बड़े गर्व से कितने बार पता नहीं कहा कि जी पचासी करोड़ लोगों को हम राशन दे रहे हैं, पचासी करोड़ लोगों को राशन दे रहे हैं। ये कोई गर्व की बात नहीं, मुझे लगता है कि सरकार के लिए शर्म की बात है कि पिछले दस साल में आप पचासी करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर नहीं निकाल पाए और आप इसकी चीज को बड़े गर्व से बता रहे हैं।
ਬਹਿ ਜਾ, ਬਹਿ ਜਾ, ਬਹਿ ਜਾ, ਉਹ ਬਹਿ ਜਾ, ਉਹ ਬਹਿ ਜਾ, ਬਹਿ ਜਾ,
और सर ऐसे देश आगे नहीं बढ़ेगा।
ਬਹਿ ਜਾ।
और सर अगर मैं लास्ट में अपने क्षेत्र पंजाब की बात करूं, क्योंकि सर वैसे तो किसी प्रदेश का ध्यान नहीं रखा गया, अगर मैं पंजाब की बात करूं सर, फ्लड्स के लिए बजट आपने लॉट किया, आपने कहा जी आसाम में फ्लड्स आए, बिहार में फ्लड्स आए, उत्तराखंड में फ्लड्स आए, हिमाचल में फ्लड्स आए। क्या सर पंजाब देश का हिस्सा नहीं है? जो बारिश उत्तराखंड में हुई, हिमाचल में हुई, क्या वो पहाड़ों में रुक जाएगी? वो सारी बारिश का पानी पंजाब में आया और सोलह सौ अस्सी करोड़ का नुकसान पंजाब का हुआ। सर मैं उस समय इरिगेशन मिनिस्टर था, मैं तरन तारन गया, मैं कपूरथला गया, मोहाली गया, रोपड़ गया, और हमारे वहां सर क्षेत्र में ऐसा माहौल बन गया कि तीन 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 फुट मिट्टी चढ़ गई और वहां मैं दावे से कह सकता हूं कि अगले बीस साल भी वहां खेती नहीं हो सकती। और सर दो मिनट सर दो मिनट, और सर मैं पंजाब के पॉइंट ऑफ व्यू से कहूं, इतनी नफरत नफरत पंजाब से क्यों है? जिस पंजाब का बलिदान इतना बड़ा रहा कि देश को आजाद करवाने में भी हमारी अस्सी परसेंट कुर्बानियां, और उसके बाद भी सर पंजाब के किसी गांव में जाइए, आपको कोई भी गांव ऐसा नहीं मिलेगा कि जिस गांव में हमारे शहीद की मूर्ति ना हो जिसने सरहद पर राखी करते अपनी जान कुर्बान दी। आज भी कोई दिन नहीं होगा कि तिरंगे में लिपटी लाश हमारे नौजवानों की हमारे गांव में, हमारे पंजाब में ना आती हो, और उसका आप जिक्र तक नहीं करते। जिस बात के लिए आप कह रहे हैं कि जी देश आत्मनिर्भर हो गया, आत्मनिर्भर हो गया, आत्मनिर्भर करने में भी सबसे बड़ा योगदान हमारे किसानों का है। और वो कोई ऐसे नहीं हुआ, हमें मूल्य उतारना पड़ा, हमें अपना पानी बर्बाद कर लिया, हमें अपनी धरती बर्बाद कर ली। और पंजाब से कैंसर एक्सप्रेस ट्रेन जाती है सर राजस्थान, वो इसलिए जाती है क्योंकि देश का पेट भरने का काम पंजाब कर रहा है, और आप उसके लिए हमें दे क्या रहे हैं? हमारी झांकियां तक आपने पंद्रह का छब्बीस जनवरी में से निकाल दी। सो सर मेरी मांग है कि पंजाब को स्पेशल पैकेज दिया जाए, हमारी इंडस्ट्री बर्बाद हो रही है उसके लिए स्पेशल पैकेज दिया जाए।
ठीक है,
और ये बजट मैं कहूंगा कि सिर्फ और सिर्फ कुर्सी बचाने का बजट है।
धन्यवाद जी, धन्यवाद। श्री हनुमान बेनीवाल जी।
देश।